हेलो एवरीबॉडी, आपका इक्विटी हो चुका है, बॉन्ड हो चुका है, फॉरेक्स हो चुका है। अब अगला जो टॉपिक अपने लोग को पढ़ाई करनी है वो है Derivatives. Derivatives अगर बोलूं तो मुझे स्माइल आती है, क्यों? अगर आप मुझसे पूछोगे ना तो मुझे Derivatives इतना ज्यादा टफ नहीं लगता। आप बोलोगे मैम आपको तो नहीं लगेगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। Derivatives कम समझ में आने की वजह एक या दो हो सकती है। मुझे एक पर्सनली जो वजह लगती है वो ये है कि शायद आप लोगों को मार्केट्स के साथ में या मार्केट की लैंग्वेज के साथ में इतना ज्यादा कंफर्ट नहीं है, एंड उसकी वजह से आप लोगों को Derivatives थोड़ा टफ लगता है। तो मार्केट के जो रूल्स होते हैं, मैकेनिज्म्स होते हैं, वो नहीं पता होने की वजह से क्या होता है, यू फाइंड वेरी वियर्ड कि अरे ऐसा भी होता है क्या। उनमें से मैं एक एग्जाम्पल लूं तो वो है शॉर्ट सेलिंग। फॉर एग्जाम्पल, कोई चीज बाय करके अगर सेल करो तो समझ में आता है, लेकिन कोई चीज सेल पहले करेंगे जो कि चीज हमारे पास है नहीं और हम बाय बाद में करेंगे, ये अपने ब्रेन को नॉर्मल तरीके से एडजस्ट नहीं होता। तो Derivatives में बहुत सम्स आएंगे शॉर्ट सेलिंग के ऊपर में, तो you will definitely find it very uncomfortable. तो that is the reason that all the students like are not very very like maybe last तक उनको लगता है अरे यार मुझे Derivatives नहीं आता है। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, मैं कोशिश करूंगी कि अपनी तरफ से पूरा आपको हर टॉपिक रिवाइज करते हुए आगे बढ़ेंगे अपन। ओके, आगे जाने के पहले अगर आप आ, हम ये डिस्कस करना चाहें रादर कि व्हाट इज अ Derivatives, तो मुझे आप एक मिनट का टाइम दो, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाती हूँ और शायद उस स्टोरी से आपको Derivatives का बेस मिलेगा। मैं बात कर रही हूँ एक छोटे से गांव की। ओके, बहुत सारी बातें इसमें छुपी हुई है, स्टोरी खत्म होगी आपको समझेगा। एक छोटे से गांव में एक फार्मर, ओके, वीट गेहूं की कल्टीवेशन हुई है, रबी क्रॉप है, आपको पता होना चाहिए, कल्टीवेशन हुई है। शहर से एक मिडिलमैन जिसका एक फ्लावर मिल है, आटा चक्की, वो गांव में खरीदने के लिए गया है गेहूं। ओके, अभी इन दोनों में आपस में डील होती है और वो जो बंदा है मिडिलमैन, वो 100 केजी वीट खरीदता है at a price of rupees 50 पर केजी। कितने वैल्यू का डील हुआ? 5000 रुपए का, 5000 रुपीज का। ओके, नाउ डील हो गई, बात खत्म। अब इन दोनों को डर लग रहा है। किस बात का डर लग रहा है? डर इस बात का लग रहा है कि एक का डर अलग है और दूसरे का डर अलग है। मिडिलमैन का डर यह है कि अगले साल अगर मानसून अच्छा नहीं हुआ तो वीट का दाम बढ़ जाएगा और वीट की सप्लाई कम होने की वजह से उसको पेमेंट ज्यादा करनी पड़ेगी। ओके, फार्मर का डर ऑपोजिट है, उसको लगता है अगर मानसून ज्यादा हुआ या क्रॉप बहुत ज्यादा हुई तो the value of wheat will go down in the market and he will get less money for his produce. तो ये लोग दोनों आपस में बात करते हैं और एक सौदा फिक्स कर लेते हैं अगले साल के लिए। और वो सौदा क्या है कि अगले साल ये मिडलमैन फिर आएगा और 100 केजी ऑफ व्हीट फार्मर से फिर से खरीद के जाएगा at a price of 50 rupees पर केजी। मैं अगर आपसे पूछूं what kind of contract is this, then wouldn't you say that this is a very very raw form of forward contract. ये डील व्हीट के ऊपर थी तो आप उसको क्या बुलाओगे? Wheat forward. अगर ये राइस के ऊपर होता तो आप क्या बोलते? Rice forward. अगर ये गोल्ड के ऊपर होता तो आप क्या बोलते? Gold forward. अगर ये करेंसी के ऊपर होगा तो आप क्या बोलोगे? Currency forward. तो what I want to tell you is that derivative does not have its own value, it derives its value from the underlying. तो wheat forward, rice forward, gold forward and so many similar names actually. Okay, इससे दो बातें आपकी निकल के आई हैं। पहली बात कि डेरिवेटिव की खुद की वैल्यू नहीं होती है। डेरिवेटिव जिस चीज के ऊपर बनता है उस कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू खुद की उसकी कोई वैल्यू नहीं है ना, वीट के हिसाब से उसकी वैल्यू चेंज करेगी। ओके, और एक बात, अगर हमें ये लगता है that we are the sophisticated people who have got the, uh, like you know kind of we are fortunate enough and we are getting opportunity to study about derivatives, forget that. जब से इंसान को समझ आई है इस दुनिया में, जब से इंसान को अनसर्टेनिटी और रिस्क की थोड़ी भी समझ आई है, तब से मार्केट में Derivatives हमेशा से था। ओके, आज नहीं आया ये। डेफिनेटली समय के साथ, इवोल्यूशन के साथ में वो जो डेरिवेटिव का सेंटिमेंट था वो स्टॉक्स के ऊपर, बॉन्ड्स के ऊपर, इंटरेस्ट रेट्स के ऊपर, करेंसीज के ऊपर अप्लाई किया गया। लेकिन Derivatives आज नहीं आया है, हजारों साल पहले ही वो ऑलरेडी आ चुका है। इससे एक बात और निकल गई, दैट मीन्स डेरिवेटिव पहले कमोडिटीज के ऊपर आया, राइट? और कमोडिटीज पे यूज होने के बाद derivatives were extended to the financial securities like bonds and stocks and all those securities. Okay, तो सबसे पहले डेरिवेटिव की जो क्रिएशन हुई वो हुई कमोडिटीज पे। आज भी इंडिया में एक एक्सचेंज है, उसका नाम है एमसीएक्स। एमसीएक्स में कमोडिटीज पे Derivatives ऑपरेट होते हैं। ओके, और बातें करेंगे धीरे धीरे करके, थोड़ा just take a kind of feel about the derivatives and let's go ahead. Okay, so the topic that we are going to deal with is called derivatives and मैंने यहाँ पे नोट्स थोड़े लिखे हैं, आपके पास हार्ड कॉपी होगी अगर आपने आ, लिया है तो, राइट? तो पॉसिबली चार तरह के Derivatives होते हैं, राइट? Derivatives चार तरह के होते हैं, forwards, futures, options and swaps. इनमें से दो ओटीसी मार्केट में ट्रेड होते हैं और दो एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं। कौन कौन से ओटीसी पे ट्रेड होते हैं? फॉरवर्ड्स और स्वैप्स ओटीसी मार्केट में ट्रेड होते हैं and futures and options exchange पे ट्रेड होते हैं, राइट? तो on what basis The derivatives have been segregated into two types. On the basis of their place of trading, derivatives can be segregated into two, OTC and exchange. ऐसी और भी दो तीन चीजें हैं, मैं बताती हूँ आपको। तो मैंने थोड़ी देर पहले शायद आपको ये बात बोला कि शायद आपको लैंग्वेज के साथ में इतना कंफर्ट नहीं है, तो दो चार वो वर्ड्स और वोकैबुलरी अपन फटाफट डिस्कस करते हैं, then we can go ahead. Okay, now एक वर्ड और बहुत ज्यादा यूज होता है, उसका नाम है लॉन्ग। लॉन्ग का मतलब क्या? लॉन्ग का मतलब buy position. I am long on the stock of Reliance, मतलब क्या हुआ कि मैंने रिलायंस का स्टॉक खरीद रखा है। ओके, सिमिलरली शॉर्ट, शॉर्ट क्या होता है? Sell position. I am short on the stock of Reliance, मतलब क्या? मैंने रिलायंस का स्टॉक सेल कर रखा है। ओके, देन एक और वर्ड आता है बुलिश। बुलिश का मतलब क्या हुआ? प्राइस बिलीफ दैट मार्केट ऊपर जाएगा। जिस बंदे को यह लगेगा कि मार्केट ऊपर जाएगा, और a person who is bullish will go long, a person who is bearish will go short. What is bearish? Price belief that market will go down. उसके बाद we use a very frequently एक वोकैबुलरी स्क्वेयरिंग ऑफ। क्या होता है स्क्वेयरिंग ऑफ? मैं बताती हूं आपको। अगर सपोज करो कि आप आपने वन लाख डॉलर फॉरवर्ड खरीदा, फर्स्ट जैन को आप खड़े हो and you buy forward on one lakh dollars at the rate of rupees seventy per dollar, ठीक है। तीन महीना जो कि मैच्योरिटी है खत्म होता है, तो आपके पास में ऑप्शन है, आप सत्तर लाख रुपीज सेवेंटी लाख रुपीज की पेमेंट करो और वन लाख डॉलर की आप डिलीवरी ले लो, ठीक है। एक और भी तरीका है आपके पास में, आपको नहीं चाहिए, आपका मन नहीं है, तो आप क्या बोलोगे बैंक को कि मुझे नहीं चाहिए, आप बताओ हमें क्या, मुझे क्या करना है। तो as you know, you have studied in forex, you will have to enter into a reverse contract. Suppose करो कि स्पॉट की rate on thirty first of March तीन महीने के एंड पे सिक्सटी नाइन रुपीज पर डॉलर चल रहा है, तो what will you do? You will sell at sixty nine, thereby incurring a loss of rupee one per dollar. हर एक डॉलर पे एक रुपए का नुकसान। आपने कितने डॉलर्स पे किया है फॉरवर्ड? आपने किया है वन लाख डॉलर्स पे, तो आपको एक लाख रुपए का नुकसान होगा। आप बैंक को दे दो, बैंक आपको छोड़ देगा, राइट। जो पहला आपने किया रुपीज सेवेंटी लाख देके आपने वन लाख डॉलर्स खरीदे, और उसको बोला जाता है delivery method. Okay, squaring off by delivery. जो दूसरा आपने किया उसको बोला जाता है स्क्वेयरिंग ऑफ बाय कैश और कैश स्क्वेयरिंग ऑफ। गाइस, ये सारे वर्ड्स अपने लोगों ने बात करा ना अभी, फॉर एग्जाम्पल अपने लोगों ने क्या क्या बात किया, अपने लोगों ने बात किया कि that what is long, what is short, what is bullish, what is bearish, squaring off, इतना अपने लोगों ने बात किया। And what is derivative and what is What is the difference between OTC and exchange, ये बात करना बाकी है। लेकिन हम लोगों ने ये जरूर बात किया that on the basis of the place of trade we can segregate derivatives into two, OTC and exchange. अब क्या फर्क है दोनों में, ओटीसी और एक्सचेंज में, वो आप समझो। ओटीसी मार्केट में वन टू वन की डीलिंग होती है, ओके। इसमें वो जो इंस्ट्रूमेंट या कॉन्ट्रैक्ट होता है दो लोगों के बीच में, वो किसी और के हाथ में नहीं जाता या किसी और को पता नहीं होता। It's a unique contract between two people which can be customized. आपकी मर्जी के हिसाब से क्वांटिटी, क्वालिटी और मैच्योरिटी पे अग्रीमेंट हो सकता है दोनों के बीच में। लेकिन एक्सचेंज पे जो कॉन्ट्रैक्ट्स बनेंगे लाइक फ्यूचर्स, वो आपके हिसाब से मैच्योरिटी नहीं होती है, आपके हिसाब से, आपके मन के हिसाब से लॉट्स नहीं होते हैं, ओके। तो the contracts which are customized in terms of quality, quantity and maturity are OTC products, forwards and swaps are OTC products, and the contracts which are standardized in terms of quality, quantity and maturity are called exchange traded products. Futures and options are not available in the OTC market. They are traded regularly on exchange. ये आपका इंट्रो पार्ट था Derivatives का, राइट। तो थोड़ा अपन आगे बढ़ाते हैं पोर्शन को। I hope you are comfortable, let's go ahead. तो गाइस, Derivatives में सबसे जो पहला आपका डेरिवेटिव है फॉरवर्ड्स। तो आपके पोर्शन में, आपके पोर्शन में थोड़ा मैं टाइम लूंगी आपको समझाने के लिए। आपके पोर्शन में आपको दो फॉरवर्ड्स पढ़ने हैं, forwards on currencies and forwards on interest rates. एक बात आगे जाने के पहले वो ये है कि जो भी चीज का बिहेवियर फ्यूचर में अनसर्टेन होगा, any event whose outcome would be uncertain in future, उसके ऊपर डेरिवेटिव बनाया जा सकता है, okay, because you can not eliminate the risk. For example, आज आपने वन लाख डॉलर पे फॉरवर्ड खरीदा, राइट, तीन महीने के बाद मैच्योरिटी है, तो फॉरवर्ड अगर नहीं खरीदते तो क्या होता? तो ये होता कि तो होता कि रेट जो होगी आपको उस वक्त पे पेमेंट करना पड़ेगा, रात ज्यादा है तो ज्यादा और कम है तो कम, कुछ कर नहीं सकते अपन उसका। लेकिन अगर आपने फॉरवर्ड रुपीज सेवेंटी पर डॉलर पे ब्लॉक कर लिया तो उस दिन मार्केट में रेट पचहत्तर होने दो, सेवेंटी टू होने दो, सिक्सटी नाइन होने दो, आपको सेवेंटी लाख रुपीज ही देने हैं। तो you can not eliminate the risk but you can definitely reduce the risk. तो Derivatives लाइक जिस भी चीज का बिहेवियर इस तरह से है कि फ्यूचर में अनसर्टेन है, उसकी प्राइस या बिहेवियर या आउटकम, उसके ऊपर अपन डेरिवेटिव बना सकते हैं। And the derivative which we call by forwards and futures and options and swaps. Okay, ये एक बात हुई। तो for, मैं बात कर रही थी फॉरवर्ड्स की। आपके करिकुलम में आपको दो चीजों पे फॉरवर्ड पढ़ना है। Number one, forwards on currencies and forwards on interest rates. लेकिन मैं आगे जाऊं उसके पहले आपको अगर पता नहीं होगा तो कमोडिटीज पे, लाइक वेजिटेबल्स पे, सीरियल्स पे बहुत बड़ा फॉरवर्ड मार्केट होता है अक्रॉस द वर्ल्ड। इंडिया में भी बहुत है, वेजिटेबल्स पे है। फॉर एग्जाम्पल मैं एक फार्मर हूँ, मुझे पता है कि मैं 100 quintals of potatoes you know kind of मेरा क्रॉप होने वाला है, तो मुझे डर लग रहा है प्राइस अगर बढ़ गई तो, प्राइस घट गई तो, ओके। तो इन चीजों को हेज करने के लिए मैं कमोडिटी मार्केट, जहां पे पोटैटोज का फॉरवर्ड मार्केट हर बड़े सिटी में फॉरवर्ड मार्केट होता है, हमें पता नहीं होता बिकॉज हम उन मार्केट्स में नहीं जाते हैं, ओके। तो जा करके फॉरवर्ड मार्केट में सेल करने का रेट फिक्स करके आ गया, भाई 20 रुपया पर केजी पे बिकेगा। अब भी उसको टेंशन नहीं है किसी भी तरह की, क्यों? उसका जितना माल होगा वो 20 रुपया के हिसाब से उसका बिक जाएगा, 20 रुपीज पर केजी के हिसाब से उसका पूरा माल बिक जाएगा। अगर वो फॉरवर्ड बुक नहीं करता है तो हो सकता है रेट 18 की मिले, लेकिन अगर फॉरवर्ड बुक कर लिया और अगर रेट 22 की हो गई तो वो उसको नहीं मिलेगा। That is the risk actually, okay. So you can not eliminate the risk, you can only reduce the risk. तो फॉरवर्ड्स आपको, लेकिन सिर्फ आपको करेंसीज पे, जो कि अपन फॉरेक्स में पढ़ चुके हैं, और एक और पढ़ना है इंटरेस्ट रेट के ऊपर में, ओके, वो अपन पढ़ेंगे बाद में। लेकिन मैंने शुरू करने के लिए एक फॉरवर्ड्स का एक छोटा सा, I have taken some discussion point here, मैंने लिखा है difference between futures and forwards, okay. Now okay, a forward is a promise to buy or sell any asset on a particular date or maturity at a pre-specified rate. A forward is an OTC product. Look at here, OTC product, and banks play a major market maker for the same. जब बैंक की बात कर रही हूं तो ऑब्वियस सी बात है, बैंक के पास में अपन करेंसीज की फॉरवर्ड के लिए जाते हैं और इंटरेस्ट रेट की फॉरवर्ड्स के लिए जाएंगे, अपन पोटैटोज की फॉरवर्ड के लिए बैंक नहीं जाएंगे, okay. The most commonly asset traded in the forward markets are currencies. I think we discussed ना कि हेजर होता है, स्पेक्यूलेटर होता है, आर्बिट्राजर होता है। तो जो हेजर होता है ना, उसको प्रॉफिट नहीं कमाना थ्योरेटिकली, ओके, उसको प्रॉफिट नहीं कमाना, उसको सिर्फ अपना दिमाग शांत करना है कि बॉस मैं 3 महीना टेंशन में नहीं जी सकता, आप मुझे ये बता दो खाली कि मुझे 3 महीने के बाद कितने पैसे देने हैं, ज्यादा तो ज्यादा, कम तो कम। तो ऑब्वियस सी बात है, OTC market, uh, for example, forwards on currencies are the largest market for hedging the uncertainty of the currencies actually, okay? And markets में bank play a major role in, uh, the as a market maker, okay, in the forward market. वो ध्यान देना, मतलब कहने का क्या हुआ, बैंक्स सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं, मतलब बैंक्स का सबसे बड़ा नेटवर्क है, ओके, फॉरवर्ड मार्केट में, जहां पे करेंसीज का फॉरवर्ड अवेलेबल है। तो क्या लिखा है मैंने यहाँ पे, It provides good opportunity to exporters and importers for hedging their exposures like a payable or receivable of foreign currency. That's very very obvious. मुझे कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा पढ़ाने की जरूरत नहीं है बिकॉज मैं अज्यूम कर रही हूँ कि आपकी पढ़ाई ऑलरेडी काफी हद तक हो चुकी है, राइट। फॉर एग्जाम्पल, An importer exported goods worth dollar five lakh on first of January, maturity thirty first March. He is afraid of dollar going up and hence, देखो afraid of dollar going up, कौन है बंदा ये? इंपोर्टेड। मैं कीवर्ड्स को अंडरलाइन कर रही हूँ, राइट। इसकी पेबल होगी तो ऑब्वियस ही बात, अगर पेबल है तो रेट ऊपर जाने का डर लगेगा, डॉलर का रेट बढ़ नहीं जाए। तो he is afraid of dollar going up and hence buys forward at rupees seventy per dollar, ठीक है। On maturity he pays rupees seventy per dollar into five lakh dollars and receives five lakh dollar का delivery. The spot on maturity is rupees seventy two per dollar. Thirty first March को रेट हो गई रुपीज सेवेंटी टू पर डॉलर की, ये रिस्क आ गया इसको। But the hedger could get at seventy only due to forward agreement. लेकिन एक बात और इसमें आएगी कि अगर रेट आ, कम हो जाती, सपोज ओके सिक्सटी एट हो जाती है, सिक्सटी नाइन हो जाती, तो भी वो कुछ कर नहीं पाता, उसको तो सत्तर देने ही पड़ते। सेवेंटी टू हुआ तो खुशी है, क्यों? मेरे बच गए दो रुपए पर डॉलर, मेरा बच गया। दो रुपए पर डॉलर का मतलब यहाँ पे हो गया almost like you kind of ten lakh rupees, which is a huge amount actually. But दोनों तरफ का अपने को you get an upside, you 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 get an control on upside, okay. But अगर रेट नीचे गई तो डाउनसाइड में आपको रिलीफ नहीं है फॉरवर्ड में। मतलब फॉरवर्ड में आपके पास राइट है जाके सत्तर पे खरीदने का, भले ही रेट सेवेंटी टू की हो गई, but you are also obligated to buy at seventy even if the rate is sixty-eight in the market on that day. A forward will give you a right but as well as obligation. I think guys you are comfortable. हम आगे बढ़ें, हम ज़्यादा वेट नहीं कर सकते, ज़्यादा पॉजेज नहीं ले सकते, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी है। Okay, let's go ahead. Now futures, actually हमें ये पढ़ना था फ्यूचर्स। ओके, अभी जो स्टोरी मैंने आपको बताई, तो स्टोरी में अगर सपोज करो कि आ, तीन महीने, आ, एक साल खत्म होता, अपन एक साल का टाइम लिए थे, एक साल खत्म होता है और मॉनसून बहुत अच्छा हो जाता है, राइट। तो रेट मार्केट में वीट की रुपीज फोर्टी पर केजी हो गई। इन लोगों ने आपस में फिफ्टी रुपीज पर केजी में बात किया था, राइट। तो आपको क्या लगता है कौन डिफॉल्ट करेगा, फार्मर डिफॉल्ट करेगा कि मिडलमैन डिफॉल्ट करेगा? Can you think about that? I think कि मिडलमैन डिफॉल्ट करेगा। क्यों? क्योंकि जो चीज मार्केट में मुझे चालीस रुपए पे मिल रही है उसका मैं पचास रुपया नहीं दूंगा, राइट, या नहीं दूंगी। अब अगर इस अग्रीमेंट में, इस कॉन्ट्रैक्ट में कोई साइन हो जाता, कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता, कुछ गारंटी डिपॉजिट हो जाती, यानी मिडिल मैन ने कुछ पैसे दे दिए होते, फार्मर ने कुछ मांग लिए होते, ओके, तो ये प्रॉब्लम नहीं आती। अब आप सोच के देखो कि फार्मर ने पूरे साल मेहनत करी, राइट, और मेहनत करने के बाद लास्ट में जब मोमेंट आया बेचने का तो ये बंदा टर्न अप ही नहीं हुआ। अब पूरे साल जो मेरी इन्वेस्टमेंट लगी, पूरे साल जो मैंने मेहनत करी, तो वो तो मेरा पूरा का पूरा पानी हो गया, कोई यूज ही नहीं रहा वो। तो मेरे लिए ये कहलाएगा काउंटर पार्टी डिफॉल्ट।
तो एज आई टोल्ड यू कि this kind of contracts have been always there, you know, kind of since ages. But क्या होने लगा, काउंटर पार्टी डिफॉल्ट, जिसकी वजह से बहुत नुकसान होने लगा, बहुत लॉसेज होने लग गए। तो धीरे धीरे जैसे जैसे मार्केट्स डेवलप हुए, जैसे जैसे इंस्टीट्यूशंस आए, आज के जमाने की अगर अपन बात करें तो we have exchanges, we have RBI, we have SEBI and we have so many guardian institutions, जिसकी वजह से काउंटर पार्टी डिफॉल्ट करना इतना आसान नहीं है। कोई भी बंदा सामने से डिफॉल्ट करके भाग नहीं सकता। There are stringent rules and penalties against that. Okay, so forwards are, futures are nothing, they are sophisticated form of forwards only. Okay, अब आप इमेजिन करो कि जो अग्रीमेंट फार्मर और मिडिलमैन के बीच में हुआ है, मान लो कि पेपर साइन हो गया, राइट। अब कॉन्ट्रैक्ट तो सिर्फ फार्मर और मिडिलमैन के बीच में है, लेकिन वो पेपर की वैल्यू कितनी है? उस पेपर की वैल्यू है fifty rupees into one hundred K G. Okay, तो हंड्रेड इंटू फिफ्टी कितना हो गया, पांच हजार की वैल्यू हो गई उसकी। ओके, नाउ वो पेपर अज्यूम करो आप मार्केट में ट्रेडिंग के लिए चले गए, तो कुछ लोगों ने खरीद लिया, कुछ लोगों ने पेपर को बेच दिया, इसी तरह से मार्केट डेवलप हो गया। तो जब ये दो जनों के बीच में रह जाए तो फॉरवर्ड, जब ये दो जनों के बीच से उठ के बाकी और लोगों के बीच में चला जाए कॉन्ट्रैक्ट, जहां पे उनको इस वीट की डिलीवरी से कोई लेना देना नहीं है, but they are just betting. Okay, जिन लोगों को ये लगता है कि वीट का दाम बढ़ेगा वो ये पेपर को खरीदेंगे, जिन लोगों को ये लगता है कि वीट का दाम गिरेगा वो इस पेपर को बेचेंगे। When so many people, maybe thousands of people started buying and thousands of people started selling, then that forward contract got converted into a futures actually. और कोई फर्क नहीं होता है, कुछ बेसिक बेसिक फर्क जरूर होता है, वो अपन टाइम के साथ डिस्कस कर लेंगे। तो what is a future? देखो I written here, futures are sophisticated form of forwards, okay, traded on exchange. अब जब इतने लोगों के बीच में बाइंग सेलिंग होने लग जाएगी तो ये कंट्रोल करना मुश्किल होगा ना, फिर ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जहां पे एक प्लेटफॉर्म मुझे मिले और जहां पे ये बाइंग सेलिंग हो, हो सके। उस प्लेटफॉर्म को अपन क्या बोलते हैं? Exchange, nothing more than that. Okay, the contracts are standard in terms of quality, quantity and maturity. धीरे धीरे करके जब लोगों को एक बिजनेस मॉडल समझ में आने लग गया तो ऐसे पेपर्स बनाने लगे एक्सचेंज, ओके, और वो पेपर्स पे लोगों ने ट्रेडिंग करनी चालू कर दी। सारा कंट्रोल होता था एक्सचेंज के पास में, पेपर्स, नई नई सिक्योरिटीज आती थी और उन सिक्योरिटीज के ऊपर जो ये पेपर्स होते थे कुछ लोग खरीदते थे, कुछ लोग बेचते थे, आज भी कर रहे हैं ऑब्वियसली। और एक्सचेंज को भी पैसा कमाने का एक मौका मिल गया, बिकॉज एक्सचेंज हमसे ब्रोकरेजेस चार्ज करता है और भी बहुत तरह के इनकम मॉडल होती है उसके अंदर में, राइट। तो they are marked to market on a daily basis. इसके बारे में अब अपन बात करेंगे, ओके।
नाउ मैं आपको क्या बोलना चाह रही थी कि अगर आ, मैं आपको यू नो काइंड ऑफ एक चीज़ पे हेल्प करना चाहती हूँ, और वो ये हेल्प है कि मैंने आपको अब तक ये नहीं बताया है कि आपको पढ़ना क्या क्या है फ्यूचर्स में। तो आई थिंक मैं फ्यूचर्स में आगे जाऊँ तो बेटर होगा कि अपन लोग ये डिस्कस कर लें कि हमको क्या क्या टॉपिक पढ़ना पढ़ना क्या है। मैं ट्राई करूंगी सब कुछ कवर करने का, लेकिन टॉपिक्स के नेम आप ले लो। Okay, look at here now, number one. So what will I write here? Structure flow flow for futures. आपको जानना चाहिए जरूर, तभी आपको जब भी कोई आप सम देखोगे आपको पता चलेगा कि ये सम इस हिसाब से चलेगा। Okay, A mark to market and types of margins. Okay, B computing the intrinsic value of futures using cost of carry model. C, stock futures arbitrage. Okay, then D, index futures arbitrage. E, hedging of foreign currencies using futures. Okay, then F, speculation using futures.
G, portfolio insurance using futures, and last but not the least hedge ratio. इतने टॉपिक्स तुमको पढ़ने हैं, मतलब इतने तो मैंने वो लिखे हैं जो ऑलरेडी एग्जाम में आते हैं, आते all of them all have been already asked. Speculation थोड़ा कम आया है बट बाकी सारे आ चुके हैं। ओके, तो on the basis of what you have written on in terms of structure flow, सबसे पहले हमें क्या पढ़ना चाहिए? Mark to market and types of margins. Okay, तो इस पे ही आती हूँ मैं सबसे पहले। अब आगे स्टोरी बढ़ती है हमारी। अब समझो कि मैंने आपको एक बात बोली अभी कि अगर फार्मर ने कुछ पैसे रखा लिए होते उससे, तो ये प्रॉब्लम उसको नहीं फेस करनी पड़ती, राइट? तो बेसिकली उस पैसों को आप क्या बुलाओगे? Guarantee deposit. तो इन मॉडर्न टाइम्स, आज के जमाने में ये गलती एक्सचेंज कभी नहीं करेगा। तो जब भी आप फ्यूचर्स की ट्रेडिंग के लिए जाओगे एक्सचेंज पे, तो पहले एक्सचेंज आपको मार्जिन रखने को बोलेगा, और वो मार्जिन कुछ भी नहीं है, वो that margin is nothing but a security deposit against counter party default. आपकी एक्टिविटी की वजह से दूसरे को नुकसान नहीं लगना चाहिए, और वो ही होता है margins. Okay, now here margins में एक चीज आपको सीखनी है, मार्क टू मार्केट। वो क्या होता है वो मुझे करके आपको दिखाना पड़ेगा, वरना आप नहीं समझ पाओगे। Now and if at all you know then nothing like it. तो in order to avoid counter party default, look at here, I have given here counter party default, the exchange stipulate margins which is nothing but a form of guarantee deposit. There are three types of margins: initial margin, maintenance margin and variation margin. एक छोटा सा एग्जांपल आपको दिखाती हूँ तो आपको सारी बातें समझ जाएगी। अभी कम बैक, कैसे होता है, एग्जाम्पल ले रही हूँ मैं यहाँ पे। एक एग्जाम्पल में अपन अज्यूम करते, सपोज करो मैंने रिलायंस का एक फ्यूचर आज खरीदा। ओके, पहली बात कि आप एक फ्यूचर खरीद नहीं सकते, आपको लॉट लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको एक फ्यूचर की बिहेवियर समझ में आती है तो आप लॉट के आंसर भी निकाल सकते हैं। आप उस एक फ्यूचर के आंसर को लॉट से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि आप बिहेवियर समझो। तो मैं मार्क टू मार्केट का सम ले रही हूँ। अज्यूम करो मैंने एक हजार रुपए में रिलायंस का एक फ्यूचर खरीदा फॉर एग्जाम्पल, तो डे, फिर उसके बाद price, then plus minus margin, okay, and closing.
तो मैं क्या बोल रही थी कि जैसे ही आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग के लिए अप्रोच करोगे एक्सचेंज को, एक्सचेंज आपको बोलेगा मार्जिन रखो। उस मार्जिन को बोला जाएगा इनिशियल मार्जिन। वो रैंडम नहीं होता, आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। Exchange will tell you how much margin to put and every stock will have a different value. ये सेम नहीं होगा और अपनी मर्जी नहीं चलेगी। कोई बेस है जरूर जिसके ऊपर ये मार्जिन कैलकुलेट करा जाता है। आप पूछोगे ना कि मैम क्या कोई तरीका है इसको कैलकुलेट करने का? हाँ है। तो वो तरीका क्या है, एक पर्टिकुलर इक्वेशन के साथ समझ के अपन करेंगे। पहले आप समझो कि मार्क टू मार्केट कैसे होता है मार्जिन का। तो डे जीरो को वन थाउजेंड रुपीज का फ्यूचर बाय हुआ डैश एंड फाइव हंड्रेड। मतलब क्या हुआ इसका कि मैंने हजार में रिलायंस का फ्यूचर बाय किया और मुझे एक्सचेंज ने ये बोला कि आप पांच सौ रुपए का मार्जिन डिपॉजिट कर दो। ये इनिशियल मार्जिन हुआ। ये मैं अपने मन से नहीं डाल सकती, ये हमें एक्सचेंज बताएगा। और हर स्टॉक के लिए मार्जिन का अमाउंट बिल्कुल अलग होगा। ओके, वो किस बेसिस पे कैलकुलेट होता है वो आपको मैं बाद में बताऊंगी। तो फिलहाल फाइव हंड्रेड रुपीज हमने डिपॉजिट कर दिए। डे वन को आप अज्यूम करो कि प्राइस फ्यूचर की इलेवन हंड्रेड हो गई because of the trading in the market, तो प्लस हंड्रेड, ओके, और ये हो जाएगा six hundred. Second day suppose the price becomes thirteen hundred, तो ये प्लस टू हंड्रेड और ये हो जाएगा आठ सौ। Okay, on the third day the price became twelve hundred, that's minus hundred and this becomes seven hundred. Okay, on the fourth day the price again becomes thousand and ये हो जाएगा माइनस टू हंड्रेड और ये वापस हो जाएगा फाइव हंड्रेड। फिफ्थ डे मार्केट वापस गिरता जा रहा है, eight hundred, so minus again two hundred और ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड। अब यहां तक आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। ओके, सो बेसिकली इसमें क्या होगा कि इनिश अज्यूम करो कि एक्सचेंज ने हमें इनिशियल मार्जिन बोला फाइव हंड्रेड और मेंटेनेंस मार्जिन बोला थ्री हंड्रेड। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब तक जब तक आप you know तीन सौ तक आपका मार्जिन टच होता है तब तक आपको कुछ नहीं बोला जाएगा। लेकिन तीन सौ रुपए से अगर एक रुपया भी अगर आपका नीचे गया account because of mark to market, you will get a margin call. And margin call भी इस तरह से आएगा कि सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ पे थ्री हंड्रेड नहीं टू नाइनटी नाइन, यहाँ पे थ्री हंड्रेड नहीं टू नाइनटी नाइन हो जाता, राइट? तो आपको मार्जिन कॉल आता था। ओके, तो वो क्या बोल रहे हैं कि अपन हम तीन सौ तक आपको कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर एक रुपया भी कम हुआ then bring the margin back to original, मतलब पांच सौ करना पड़ेगा आपको। यानी अगर ये एक रुपए से मार्केट को मैं और गिरा दूं, मतलब अगर प्राइस सेवन नाइनटी नाइन की कर दूं तो मार्क टू मार्केट माइनस वन आएगा और मार्जिन बैलेंस हो जाएगा टू नाइनटी नाइन। तो आपको यहाँ पे दो सौ एक रुपए डालने पड़ेंगे, ना कि एक रुपए डालने पड़ेंगे। ये मैं बोलना चाह रही हूँ। लुक एट हियर कैसे हो रहा है ये। Sixth day, so this will be suppose seven hundred. Okay, तो now this will be minus one hundred and this will become two hundred. You will get a margin call for three hundred. Margin call for you will get three hundred. Okay, आपको तीन सौ रुपये डालने ही पड़ेंगे। अगर आपने नहीं डाला तो आपका मार्जिन क्लोज कर देंगे, मतलब अकाउंट आपका क्लोज कर देंगे। आपने हजार में बाय किया तो आपको सात सौ में सेल करवा देंगे ऑटोमेटिकली, अगर क्योंकि आपने मार्जिन नहीं डाला। अगर आपको कंटिन्यू करना है ट्रेडिंग तो आपको पैसे डालने पड़ेंगे। आपने अज्यूम करो डाला, तीन सौ रुपए डाले, तो सेवेंथ डे पे क्या होगा, सपोज मार्केट बढ़ रहा है और मैं हजार कर देती हूँ, तो ये हो गया प्लस थ्री हंड्रेड और ये होगा दो सौ दिखता है बट ये दो सौ है नहीं, ये तो पाँच सौ है, तो ये हो जाएगा आठ सौ। मार्केट और एक दिन आगे बढ़ता है और ये हो जाता है twelve hundred plus two hundred and this will become again thousand. मुझे और ट्रेडिंग करने का मन नहीं कर रहा है और अपनी ट्रेडिंग के एट्थ डे पे मुझे ये स्क्वायर ऑफ करना है, मतलब मुझे सौदा और आगे लेके नहीं जाना। इसके दो मतलब निकले। अगर आपको आगे लेके नहीं जाना तो अगर आपने हजार पे किया था बाय तो आप ट्वेल्व हंड्रेड पे करोगे सेल, मतलब आपको दो सौ का फायदा होना चाहिए। दूसरी बात, इसका यह भी मतलब हुआ कि आप फ्यूचर्स में उसकी मेच्योरिटी के दौरान, during the maturity of the futures, आप कभी भी एंटर कर सकते हो और आप कभी भी एग्जिट कर सकते हो, आपकी मर्जी। Okay, so now but prices में कुछ हुआ नहीं है, जो भी हुआ मार्जिन अकाउंट में हुआ है। लुक एट हियर, सो कितना पैसा निकाला आपने अकाउंट से, हजार, दिस वन। ओके, आपने ये पैसे निकाले, आपने लेकिन पैसे डाले भी थे, कितने डाले थे, पांच सौ शुरू में डाले थे और बाद में आपने फिर से तीन सौ डाले। ओके, तो आपकी कितनी प्रॉफिट हो गई, टू हंड्रेड। ये कभी मत भूलना कैलकुलेशन को। मैं आपको ये बताना चाह रही थी कि मार्क टू मार्केट हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, notionally you are buying and selling on a daily basis, यही होता है mark to market. Okay, so basically you, आपका ये आंसर ट्वेल्व हंड्रेड माइनस थाउजेंड टू हंड्रेड और thousand minus five hundred minus three hundred equal to two hundred should always be the same. मतलब the profits calculated as per the margin account and the difference of the two prices should always be the same. कभी भी ये फर्क नहीं आएगा। तो this was mark to market. इसमें this 500 was called as initial margin, this is maintenance margin, and the money put into the margin account as a result of margin call will be called variation margin. I hope guys you understood. So let's take a proper sum and discuss it out. Okay, तो लिखा यहाँ पे मैंने there are three types of margins, initial, maintenance and variation. Margin which is put at t equal to zero, you know kind of जब शुरू किया तब initial margin, the balance below which the margin account cannot fall is maintenance margin, and the money put into the margin account as a result of margin call is called variation margin. एक और चीज मैं आपको शायद बता रही थी कि कैसे कैलकुलेट करते हैं इनिशियल मार्जिन, एक्सचेंज कैसे करता है, राइट। तो initial margin can be calculated by the formula mu plus three sigma. Mu क्या होता है? Absolute daily change, absolute daily change, and sigma क्या होता है? Standard deviation. Okay, I could have explained in lots of detail, but मैं कर नहीं पाऊंगी because we have to discuss many things guys. Deviation of daily absolute change. Okay, ये क्या है? अब आप समझो कि मार्जिन क्या होता है, तो आपको अगर लॉजिक आप लगाओगे अपने दिमाग से तो आपको समझेगा मार्जिन एक्सचेंज उतना रखवाता है जितना एक दिन के अंदर एक्सचेंज को लॉस होने का चांस है। मतलब स्टॉक की मूवमेंट जितनी ज्यादा है एक दिन के अंदर में ऑन एन एवरेज, उतना ज्यादा आपसे रखवाएगा। अब देखो फॉर्मूला क्या था, म्यू प्लस थ्री सिग्मा, मतलब एवरेज और three times of the standard deviation, उतने पैसे रखवाता है। कंक्लूजन इज किसी भी हालत में काउंटर पार्टी डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए। That's the reason of this margin. Okay, एक सम मैंने और डाला है यहाँ पे, possibly you will be able to understand here. मैंने लिखा है a trader has gone long, we can do this some verbally also because you understand how it's going. A trader has gone long on 5 Brent crude futures for December settlement at 26.32, ये डे जीरो की वैल्यू हो गई। एंड गॉन लॉन्ग मतलब बाय किया है, 5 का मतलब 5 लॉट लिए हैं। The minimum contract size for Brent futures contract is 1 lakh per barrel. Okay, यानी एक लॉट में 1 लाख बैरल है क्रूड का, तो 5 लॉट बंदे ने लिया है तो 5 lakh barrel. The initial margin is $50,000 and maintenance margin is $30,000. The futures close at following prices on the next 10 trading days. अब इसमें आपसे सवाल मेरा ये है, ये 50,000 5 के लिए है कि एक के लिए है? You can come out with answers on your own. I'm, I'm sure I'm not listening, but then you can come out with answers, okay? ये एक के लिए है। अगर ये 5 के लिए होता तो डेफिनेटली वो लिखते वहां पे कि the margin deposited for 5 lots is $50,000। ऐसा तो नहीं किया ना, तो कोटेशन आई है पर लॉट का इनिशियल मार्जिन है $50,000, यानी $50,000 इंटू 5, 2.5 लाख डॉलर देना है आपको, डिपॉजिट करना है डे जीरो में। और मेंटेनेंस मार्जिन है $30,000, तो $30,000 इंटू 5 विल गिव यू, यानी आपका मार्जिन अकाउंट किसी भी हालत में 1,50,000 के नीचे नहीं जाना चाहिए। Let's see how it is moving. Okay, now यहाँ पे मैंने पूरा सोल्यूशन हम लोगों ने डेवलप करा हुआ है। Look at, look at here. सब में आगे लिखा हुआ है the trader will take out the profit out of the margin whenever he gets the opportunity to do so. You are required to prepare the margin account showing all the cash flows, find out the profit or loss for the trader for the next, next 10 trading days. Okay? जैसे एक चीज याद रखना, मैंने जानबूझ के ये चीज इसमें मेंशन करी है, ओके, कि आपको अगर ध्यान होगा अपना एग्जाम्पल वाला पार्ट, तो आप देखो यहाँ पे 500 से ज्यादा कभी भी होगा ना तो मैं पैसे निकाल सकती हूँ। ओके, मतलब मैं यहाँ भी निकाल सकती थी, मतलब मैं यहाँ भी निकाल सकती थी, मतलब 500 तो रखना चाहिए, उसके ऊपर अगर पैसा गया तो आप निकाल सकते हो। लेकिन मैं क्या बोलती हूँ from exam point of view कि अगर वो ना बोले ना सम में, तो then don't do that because it will unnecessary mess your sum, क्योंकि एक और काम बढ़ जाएगा कैलकुलेशन के टर्म्स में, तो अवॉइड दैट। ओके, लेकिन मैंने जानबूझ के अपने सम में दिया है ताकि मैं आपको सिखा पाऊं। ओके, अब नाउ यहाँ पे देखो answer position is what, long. अब जीरो पे 26.32 पर बैरल अपने लोगों ने किया। ओके, नाउ हियर ये मार्जिन डैश लिया है और क्लोजिंग बैलेंस मैंने ढाई लाख डॉलर्स डाला है यहाँ पे। फिर on guys I think you should operate your calci at least. Okay, 26.19 की रेट हो गई, आपने 26.32 पे किया बाय और 26.19 पे आप करोगे नोशनली सेल, तो 26.19 माइनस 26.32 0.13 पर barrel into 5 lakh barrels, into 5 lakh barrels will give you 65,000 का loss. You can see loss आया है और ये जो लॉस है वो 2.5 लाख में एडजस्ट होकर के हो जाएगा 1,85,000। ओके, नाउ सेकंड डे 2 को रेट हो गए 26.30, तो 26.19 पे आपने किया बाय और 26.30 पे आप करोगे sell. So 26.3 minus 26.19 into 5 lakh barrels will give you a profit of $55,000. 185 में आप ऐड कर दो इसको, you are getting 2,40,000। अभी पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते, 250 के ऊपर जाना पड़ेगा। वापस मार्केट आगे बढ़ रहा है तो वापस से 26.30 पे बाय और 26.45 पे sell. So 26.45 minus 26.3, 15 into 5 lakh barrels will give me a profit of $75,000. Okay, और 240 इसमें ऐड अप कर दो। ओके, तो ये हो गया 315। अब मैं पैसा निकाल सकती हूँ, 2.5 लाख रखूंगी, बाकी पैसे निकाल लूंगी। माइनस टू लाख फिफ्टी थाउजेंड मैंने निकाले 65,000 डॉलर्स। ओके, अब वापस मार्केट आगे बढ़ा तो मेरे को प्रॉफिट हुई 15,000 डॉलर्स की। एक दिक्कत जो मैंने बोला कि आप विड्रॉल मत दिखाओ, क्यों नहीं दिखाओ वो देखो आप। आप देखो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है 315, लेकिन ये 315 है क्या? ये 315 नहीं है, ये 250 है, क्योंकि आप पैसा निकाल चुके हो। तो अगला जो 15,000 आएगा, अगला जो 15,000 आएगा वो ढाई में ऐड होना चाहिए ना, तो 250 प्लस 15, तो क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा है 265।
तो 265 हो गया, फिर से पैसा निकालो 15। ओके, तो जब 26, जब मार्केट गिरा यहाँ पे ये वाला, ओके, तो 26.3, 26.34 minus 26.48 into 5 lakh barrels will be 70,000 का लॉस। ये दिख रहा है अपने को लॉस, लेकिन आप देखो यहाँ पे एक्चुअली वो दिख रहा है 265, वो 265 है नहीं, 15 तो आप निकाल चुके हो ना यहाँ पे, ये 2.5 है। ओके, तो 2.5 में 70,000 माइनस करोगे तो 180 आएगा ये, तो आप करके देख लो, plus 2 lakh whatever the way you are going ahead, I can see 180. That is why I told you कि don't show withdrawal if not required, because इतना ध्यान कैसे रखेंगे अपन एग्जाम में, मिस हो गया तो सम चला जाएगा हाथ से। Okay, and then normal it is going. Uh, next day the price falls to 26.21, you are having a loss of 65. अब देखो यहाँ पे मार्जिन कॉल आएगा आपको, बिकॉज आपका अकाउंट 150 के नीचे चला गया। तो कितने का मार्जिन कॉल आएगा? वो बोलेंगे मार्जिन को वापस 250 पे लाओ, तो उसके लिए 135 डालना पड़ेगा। मार्केट वापस और नीचे गिरा, फिर से 115 का लॉस हो गया आपको वापस, मतलब मार्जिन कॉल जब आया ना तो बेसिकली क्या हो गया पता है आपको, ये 115 और ये वाला 135 मिला के आपका अकाउंट वापस 2.5 पे है। ओके, 115 दिख रहा है बट वो है 2.5, और 2.5 में वापस एक 15, कौन सा वाला, ये वाला माइनस करोगे तो वापस 135 आ जाएगा। ओके, फिर से मार्जिन कॉल आएगा 115 के, bring the margin balance back to one two fifty. Okay, then again market और गिरा, 55,000 का loss. Now this looks like 135, it is 250, then 250 minus 55,000 will give you 195। Then market वापस बढ़ा, 250 वो ऐड होता चला जाएगा। आप देखो यहाँ मार्जिन कॉल नहीं आया, क्यों? मार्जिन अकाउंट 150 के नीचे नहीं गिरा। Okay, and profit has been calculated 250, uh, आपने, okay, so the profit is basically, आप ये ऐड करेंगे अपन पहले, आपने ये पैसे डाले, आपने ये पैसे डाले और आपने ये पैसे 115 भी डाला है, ये आपका आउटफ्लो है। ओके, आपने निकाला कितना, आपने 235 निकाला, आपने 65 निकाला और आपने 15 निकाला, तो आपको लॉस आ रहा है 185 का। Okay, so 185,000 is a loss actually. Okay, मैंने सारे आउटफ्लोज को ऐड किए और उसमें से इनफ्लो माइनस कर दिया, तो you are getting a positive figure ना, तो आउटफ्लो ज्यादा है, 185 का आउटफ्लो है। Okay, so this is a loss to you actually, this is not a profit. तो यू कैन पुट प्रॉफिट, यहाँ पे प्रॉफिट लिखा है ना, तो let's put like a 185 in brackets which will make it to a loss.
I hope guys you understood. I know it will be very tiring for you because हमें बहुत फास्ट चलना पड़ेगा because the batch का you know kind of behavior is like that, we can't help it. So we are taking a very very quick revision of the whole portion, but we are not like हम उसको शॉर्टकट uh, बिल्कुल 100% में नहीं जाएंगे। I we will definitely discuss each and every point with each other. आप नोट सामने में अपने रखो और आप मेरे, अगर आपने पढ़ाई पहले करी हुई है, ये बैच आपको बार बार मैं रिपीट कर रही हूँ, ये बैच उनके लिए नहीं है जिन्होंने SFM अच्छी से नहीं किया हुआ है, ये रिविजन बैच है। ओके, I am plan, हमारा ये टारगेट है कि 25 से 30 घंटे के अंदर में आपका SFM रिवाइज हो जाए, यानी कि 2 दिन के अंदर में, ब्रॉडली 2 से 2.5 दिन के बीच में ये रिवाइज हो जाए आपका portion. Okay, so definitely you need to have that kind of level.